नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका मेरे चैनल comics life में। शुरू करते हैं RAM-RAHIM series की एक और धमाकेदार comics, APANE DESH KE DUSHMAN। अब तक हमने देखा कि एक क्रूर अपराधी मौत का दूत किस तरह बच्चों का अपहरण कर उन्हें अपाहिज बना और डरा धमकाकर भीख, पॉकेटमारी और गैर कानूनी धंधे करवाता है। उसी मौत के दूत का शिकार रामू भीख मांगता हुआ जब RAM-RAHIM के सामने पड़ा और मौत के दूत के आदमियों ने उसकी हत्या कर दी, तो RAM-RAHIM ने चीफ मुखर्जी के साथ मिलकर मौत के दूत को पकड़ने की एक योजना तैयार की और घर लौट आए। इधर मौत का दूत RAM-RAHIM की योजना से बेखबर अपने अड्डे पर बच्चों से रिपोर्ट लेने जाता है। अब आगे बुर्कापोश बॉस मौत का दूत अपने लोगों की दिन भर की कारगुजारी की रिपोर्ट लेने अड्डे पर पहुंचा और बोला, क्या सारे लड़के आ गए? दिलावर ने कहा, यस बॉस। बॉस ने कहा, गुड, कैसा रहा छोकरों का आज का दिन? दिलावर बोला, कुल मिलाकर अच्छा ही रहा बॉस, लेकिन। बॉस ने कहा, लेकिन क्या दिलावर, तुम चुप क्यों हो गए? जो कहना है साफ साफ कहो। दिलावर बोला, भोलू को भी आज मुझे मजबूरन समाप्त करना पड़ा। बॉस बोला, व्हाट, यह तुम क्या बक रहे हो, कैसे हुआ यह सब? दिलावर ने कहा, RAM-RAHIM के कारण ही बॉस। फिर दिलावर ने सारी बात बताते हुए अंत में कहा, राम को तो मैंने मार्ग से हटाने की पूरी चेष्टा की थी, लेकिन कमबख्त जान बचाकर भाग निकला। फलस्वरूप हमें लाल खंडरों वाला अड्डा भी खाली कर देना पड़ा। बॉस ने कहा, यह बहुत बुरा हुआ, उन दोनों का हमारे पीछे लगना बहुत ही हानिकारक सिद्ध हो सकता है। मैं उन दोनों के शैतानी कारनामों से भली भांति परिचित हूँ, कहीं ऐसा न हो कि उनके लंबे हाथ हमारी गर्दन तक पहुँच जाए। दिलावर ने कहा, आप चिंता न करें बॉस, इससे पहले ही हम उन दोनों के हाथ काटकर फेंक देंगे। गोगा बोला, यस बॉस, इस बार वे हमारे हाथों से नहीं बच सकेंगे। बॉस ने कहा, बेकार की बातें मत करो, वे दोनों हमारे गैंग के पीछे लग चुके हैं। उचित यही होगा कि किसी ग्रुप वाला धंधा कुछ समय के लिए बंद कर दिया जाए। दिलावर बोला, यानी आप चाहते हैं कि भीख मांगने वाले लड़कों को अब अड्डे से बाहर नहीं निकलने दिया जाए? बॉस बोले, हाँ, इसी में भलाई है। खैर, अब इस चर्चा को बंद करो, रिपोर्ट लेने के बाद मैं इस संबंध में तुमसे बात करूंगा। फिर बॉस अपने आदमियों के साथ उस कमरे में पहुंचा जहां जरायम पेशा करने वाले बच्चे एकत्रित थे। सबने बॉस को नमस्कार कहा। बॉस बोला, ठीक है ठीक है, अब तुम लोग अपनी कमाई पेश करो। उसके बाद बच्चे अपनी अपनी कमाई बॉस को देने लगे। वह एक एक कर बोले, आज मेरे हाथ यह लगा बॉस, मुझे आज सबसे ज़्यादा भीख मिली बॉस। आज मैंने नकली शराब की दस पेटियां निकाली हैं बॉस। मैंने गांजा, चरस और अफीम बताए पतों पर सप्लाई कर दिया है बॉस। बॉस ने कहा, शाबाश, आज मैं तुम लोगों से बहुत खुश हूँ। दिलावर, आज इन सबको ऐश कराने की जिम्मेदारी तुम पर है। दिलावर ने कहा, ओके बॉस।
बॉस बोले, और हाँ, सी ग्रुप के छोकरों, तुम ध्यान से सुनो। अब तुम लोग तब तक काम पर नहीं जाओगे जब तक कि मेरा आदेश नहीं मिल जाता। तब तक तुमको यहीं अड्डे पर रहना है। बाकी लड़के अपने काम को पहले की तरह करेंगे। अब तुम लोग जा सकते हो। सारे लड़कों के जाने के पश्चात बॉस ने कहा, दिलावर, उन नए छोकरों का क्या हुआ? वे तैयार हुए या नहीं? दिलावर बोला, वे तैयार हो गए हैं बॉस, बस एक का जरा सा घुटना तोड़ना पड़ा। बॉस ने कहा, गुड, तो उनकी ट्रेनिंग आरंभ कर दो। अब तुम लोग अपना काम समझ लो। उसके बाद बॉस धीरे धीरे उन्हें कुछ समझाने लगा। समझाने के बाद वह बोला, सब ठीक से समझ गए ना तुम लोग? सबने कहा, यस बॉस, आप RAM-RAHIM के बारे में कुछ बताने वाले थे। बॉस ने कहा, हाँ, उनकी हरकतें अब दिन प्रतिदिन बढ़ती जा रही हैं, अतः मौका देखकर उन्हें समाप्त कर दो। मैं कोई खतरा मोल नहीं लेना चाहता। दिलावर ने कहा, ओके बॉस, हमारा भी यही विचार था। बॉस ने कहा, अच्छा, उन दोनों छोकरों की क्या रिपोर्ट है जो पुलिस लॉकअप में हैं? दिलावर बोला, बॉस, जो सूचना हमें मिली है उसके अनुसार अभी तक अब्दुल व टोनी ने अपना मुंह नहीं खोला है। बॉस बोला, हम्म, उन पर निगरानी रखो। यदि यह पता लगे कि वह मुंह खोल देंगे तो उन्हें तुरंत खत्म करने का आदेश दे देना। दिलावर ने कहा, ठीक है बॉस। वैसे जेके भिखारी के वेश में हर समय पुलिस स्टेशन के बाहर मौजूद रहता है। उसने उस थाने के एक सिपाही को भी तोड़ लिया है जो उसे उन दोनों के बारे में प्रत्येक जानकारी देता रहता है। बॉस ने कहा, बहुत खूब, वास्तव में जेके हमारा सबसे होनहार एजेंट है। सलमा की ओर से कोई रिपोर्ट? दिलावर ने कहा, अभी कुछ समय पहले ट्रांसमीटर पर उसका संदेश प्राप्त हुआ था। उसके कहने के मुताबिक वह शीघ्र ही उस सैनिक ऑफिसर से सीक्रेट पेपर प्राप्त करने में सफल हो जाएगी। बॉस ने कहा, गुड, जैसे ही वह पेपर लेकर यहाँ पहुँचे मुझे ट्रांसमीटर पर सूचित कर देना। पड़ोसी देश को उन पेपरों की बहुत ज़रूरत है। वह कई बार हमसे अनुग्रह कर चुका है। अब मैं चलता हूँ। उसके बाद बुर्कापोश बॉस वापस लौट गया। अगले दिन RAM-RAHIM के घर पर टेलीफोन की घंटी बजी। राम ने कहा, ठहरिए डैडी, मैं देखता हूँ। हेलो, राम स्पीकिंग। दूसरी ओर चीफ मुखर्जी थे। उन्होंने कहा, सुनो, आज दोपहर को मैं उन दोनों लड़कों अब्दुल व टोनी को रिहा करवा रहा हूँ। तुम ठीक समय पर स्क्वेयर स्ट्रीट थाने के सामने पहुँच जाना। राम ने कहा, ठीक है, पहुँच जाएंगे। राम रिसीवर रखकर जब नाश्ते की मेज पर पहुंचा तो कर्नल राघव बोले, किसका फ़ोन था बेटे? राम ने कहा, मेरे एक दोस्त का, दोपहर को उसने खाने पर बुलाया है। रहीम ने कहा, मैं भी चलूँगा ना भैया?
राधा देवी बोली, न जाने आजकल तुम दोनों क्या करते रहते हो, एक मिनट भी घर पर नहीं रहते। रहीम बोला, आंटी, घर में खाली बैठे रहने से मन ऊब जाता है। राम बोला, दोस्तों से गपशप में दिल बहल जाता है। कर्नल राघव सोचने लगे, ये कुछ छुपा रहे हैं, अपने बाप को बेवकूफ़ समझते हैं। और ठीक दो बजने से पाँच मिनट पहले RAM-RAHIM स्क्वायर स्ट्रीट थाने के सामने पहुंच गए। राम ने कहा, अभी दो बजने में पाँच मिनट शेष हैं। रहीम बोला, तो चलो सामने चाय की दुकान पर चलें। उधर भिखारी के वेश में बॉस का सीक्रेट एजेंट जेके सोचने लगा, अरे ये कमबख्त कहाँ से आ गए। राम और रहीम दोनों चाय की दुकान पर पहुंचकर चाय पीने लगे, लेकिन उनकी दृष्टि थाने के मुख्य द्वार पर ही जमी थी, जबकि उस भिखारी की दृष्टि उन पर। उसने सोचा, क्या चक्कर हो सकता है, इनकी हरकतों से तो लगता है कि इन्हें किसी के थाने से निकलने का इंतज़ार है। उधर थाने के भीतर थानेदार ने अब्दुल और टोनी से कहा, सुनो, तुम दोनों को आज जमानत पर रिहा किया जा रहा है। अब्दुल बोला, जमानत पर रिहा? किसने ली हमारी जमानत थानेदार जी? हमारा तो इस दुनिया में कोई नहीं है। थानेदार ने कहा, कोई मिस्टर जगन्नाथ हैं, लेकिन तुम दोनों इस बात का ध्यान रखना कि बिना इत्तला किए इस शहर से बाहर नहीं जाओगे। वह बोले, जी बहुत अच्छा। टोनी ने सोचा, जरूर बॉस ने ही हमारी जमानत का प्रबंध किया होगा। अब्दुल सोचने लगा, कितने महान हैं बॉस, अपने आदमियों का कितना ध्यान रखते हैं। अच्छा हुआ हमने मुंह नहीं खोला। थानेदार बोला, क्या सोच रहे हो, यहाँ दस्तखत करो। जब दोनों रजिस्टर पर हस्ताक्षर कर रहे थे, एक सिपाही ने सोचा, आश्चर्य है, अचानक ही इनकी जमानत किसने ली? चलकर तुरंत जेके को सूचित करूं, फिर वह जाने और उसका काम। सिपाही थाने के बाहर बैठे भिखारी के पास पहुंचा और बोला, तुम्हारे लिए एक महत्वपूर्ण सूचना। जेके ने कहा, क्या खबर है खुशीराम? खुशीराम ने कहा, उन दोनों छोकरों की किसी ने जमानत ले ली है, उन्हें रिहा किया जा रहा है। जेके बोला, क्या? किसने ली उनकी जमानत? खुशीराम ने कहा, यह मैं कह नहीं सकता, मेरा काम खत्म हुआ, अब तुम जानो और तुम्हारा काम। उधर चाय की दुकान पर रहीम ने कहा, आश्चर्य है राम भैया, वह देखो, वह सिपाही किस तरह उस भिखारी से घुल मिलकर बातें कर रहा है। राम बोला, छोड़ो यार, हो सकता है वह भिखारी के भेष में पुलिस का ही कोई मुखबिर हो। इधर सिपाही के जाने के बाद जेके ने सोचा, जरूर कोई गड़बड़ मालूम होती है, मुझे बॉस को खबर करनी चाहिए। फिर वह चुपचाप वहां से उठा और निकट ही पेड़ों के झुंड के नीचे पहुंचकर उसने एक छोटा सा ट्रांसमीटर निकाल लिया और बोला, हेलो हेलो, मैं जेके बोल रहा हूँ। दूसरी तरफ से आवाज़ आई, हेलो जेके, मैं दिलावर हूँ, कहो क्या खबर है। जेके ने सारी सूचना दिलावर को दी। दिलावर बोला, ठीक है, तुम वहीं रहो, मैं आदमी भेज रहा हूँ, क्या करना है यह तुम अच्छी तरह जानते हो। जेके ने कहा, मुझे मालूम है, निश्चित रहो।
कुछ देर बाद राम बोला, सावधान रहीम, वह देखो। रहीम ने कहा, ओ अब्दुल और टोनी, तुम मोटरसाइकिल पर आओ, मैं पैदल ही उनका पीछा करता हूँ। यदि इन्होंने कोई गाड़ी आदि पकड़ी तो फिर हम मोटरसाइकिल पर उनका पीछा करेंगे। तो यह थी अब तक की कहानी। आगे की कहानी जानने के लिए बने रहें मेरे साथ। और हाँ, मेरे चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना ना भूलें। धन्यवाद।